स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel की तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं की है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को डे एन आर एल एम से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही डे एन आर एल एम में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है।
खाद्य और नागरिक आपूर्ति विभाग ने इस साल 15 अगस्त तक 5000 अन्नपूर्णा भंडार का लक्ष्य रखा है। 15 अगस्त तक 5000 विलेज मॉल का लक्ष्य। मुख्य विचार खाद्य और नागरिक आपूर्ति विभाग ने इस साल 15 अगस्त तक 5000 अन्नपूर्णा भंडार का लक्ष्य रखा है, जिसे ग्राम मॉल के नाम से जाना जाता है। इस योजना के तहत राशन की दुकानों को बहु ब्रांड खुदरा दुकानों में परिवर्तित कर दिया गया है, जो ग्रामीण उपभोक्ताओं को रियायती दरों पर गुणवत्तापूर्ण उपभोक्ता सामान प्रदान करती हैं। जयपुर खाद्य और नागरिक आपूर्ति विभाग ने इस साल 15 अगस्त तक 5000 अन्नपूर्णा भंडार का लक्ष्य रखा है, जिसे गांव मॉल के नाम से जाना जाता है। 30 जून को एक दिन में 150 दुकानें खोलने के साथ राज्य ने जून तक 2000 मील का पत्थर पार कर लिया है। कुल संख्या 2018 तक ले जा रही है। ग्रामीण उपभोक्ताओं को रियायती दर पर प्रमुख सचिव खाद्य एवं उपभोक्ता मामलों के डॉक्टर का कहना है, यह अनूठा पीपीपी मॉडल पीडीएस और आधुनिक खुदरा के दोहरे लाभ वाले एक अभिनव मॉडल के माध्यम से राज्य में पीडीएस को आधुनिक बनाने का एक प्रयास है, जिससे ग्रामीण उपभोक्ताओं को दैनिक उपभोग के लिए गुणवत्ता वाले उत्पादों का विकल्प उपलब्ध कराया जा सके। सुबोध अग्रवाल योजना में एक छूट का निर्माण किया गया है, जिसे उपभोक्ता और डीलर के बीच 60 रेशियो 40 के अनुपात में साझा किया जाएगा। वो कहते हैं कि इससे दुकान के मालिक को उचित लाभ और उपभोक्ताओं को उचित मूल्य का आश्वासन मिलेगा। अन्नपूर्णा भंडार योजना ने उचित मूल्य की दुकान के मालिकों के साथ आधुनिक व्यापार प्रथाओं को साझा करके उचित मूल्य की दुकानों की क्षमताओं और क्षमता का विस्तार किया है। एक निजी भागीदार फ्यूचर कंज्यूमर लिमिटेड के रूप में गुणवत्तापूर्ण उपभोक्ता वस्तुओं की आपूर्ति कर रहा है और प्रबंधन प्रथाओं को साझा करने के साथ साथ उचित मूल्य की दुकानों एफपीएस को एक नए आधुनिक खुदरा प्रारूप में अपग्रेड करने में मदद कर रहा है।